नमस्कार दोस्तों, पूजा शक्ति चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दीपावली के दिन हम सभी हमारे घर पर जो है विशेष तौर पर रंगोली बनाते हैं। परंतु क्या आप जानते हैं यशो के राजा कुबेर जो कि धन के स्वामी हैं तथा इस संसार के रक्षक लोकपाल भी माने गए हैं। ये रावण, कुंभकर्ण, विभीषण के सौतेले भाई हैं और यही देव जो हैं आपके धन के मार्ग खोलते हैं, क्योंकि ये कुबेर देवता हैं, धन के देवता कुबेर, जो कि भगवान शिव के द्वारपाल भी बताए गए हैं। कुबेर सुख समृद्धि और धन देने वाले देवता हैं। इन्हें देवताओं का कोषाध्यक्ष माना गया है। मान्यता है कि कुबेर देवता की मूर्ति या उनकी रंगोली अगर आप दीपावली वाले दिन अपने घर पर स्थापित करते हैं या रंगोली बनाते हैं तो आपके जीवन में सभी प्रकार की सुख समृद्धि आपको प्राप्त होती है। ये जो रंगोली होती है बहुत आसान होती है। आपको ये सफ़ेद और लाल रंग की रंगोली का जो रंग होता है उसी से आपको बनानी है तथा ये रंगोली आपको माता लक्ष्मी की मूर्ति के सामने बनानी है। अगर आपके घर में कुबेर देव का देवता की मूर्ति या तस्वीर है तो आप उनके सामने ये बनाएंगे। अगर आपके घर में कुबेर देवता की मूर्ति नहीं है तो ये रंगोली आप जो है उत्तर दिशा की ओर, जहाँ क्योंकि माता लक्ष्मी की जो दिशा है वो उत्तर दिशा है, साथ ही साथ कुबेर देवता की दिशा भी उत्तर दिशा है, वहाँ पर कुबेर देवता का निवास माना गया है। हमें सदैव कुबेर देवता की मूर्ति भी उत्तर दिशा की ओर लगानी चाहिए तथा जब भी हम माता लक्ष्मी से कोई प्रार्थना करते हैं तो उत्तर दिशा की ओर ही हाथ करके हमें मनोकामनाएं मांगनी चाहिए। जब हम ये रंगोली बनाएंगे तब ये रंगोली जो होगी आपका मुख हो सके उत्तर दिशा की ओर, ऐसे में बनाइए ताकि आप जब बैठे और आप सामने की तरफ देखें तो आपका मुख जब हो तो उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए और जस्ट आपके सामने रंगोली बनी हुई होनी चाहिए। रंगोली आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। ये जो है kuber yantra भी माना गया है तथा ये विशेष तौर पर दिवाली की रात्रि पर बनाए जाने वाली कुबेर लक्ष्मी रंगोली है जो कि हमें बहुत सा धन लाभ तथा सुख समृद्धि प्रदान करता है। रंगोली बनाने के लिए जहां भी आपको रंगोली बनानी है सबसे पहले उस जगह को अच्छे तरीके से साफ कर लीजिए। उसके बाद जो है आपको ये रंगोली सेम ऐसी ही बनानी है जो कि अंक स्क्रीन पर दिए गए हैं। आप ये हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों में बना सकते हैं। सामने इंग्लिश में इसलिए दिए गए हैं क्योंकि इन्हें समझना थोड़ा आसान होता है। इसके अलावा आप देखेंगे जैसे कि हमने एक एक रुपए का सिक्का, अगर आप बाहर रहते हैं तो वन डॉलर कॉइन आप जो यूज़ करेंगे। इसके अलावा अगर आप आ, इंडिया में ही रहते हैं तो आप एक रुपये का सिक्का, और आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ के हिसाब से जो एक रुपया बनता है उसी को आप इस रंगोली में यूज़ करेंगे।
सभी जो दिशाएं हैं आप देखेंगे जितने भी खाने हैं उनमें एक रुपए का सिक्का रखा हुआ है। उसके बाद आपको लाल गुलाब की जो एक एक पंखुड़ी भी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी, वैसे ही आपको जमानी है और सेम ऐसे ही रंगोली आपको आपके घर पर बनानी है। कुबेर देवता का अगर आपको कोई मंत्र आता है तो आप उस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं, मंत्र नहीं आता है तब आप जो है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करें, कुबेर देवता को प्रसन्न करें, ऐसी मनोकामनाएं मांगे जिससे कि वो अपना आशीर्वाद आप पर बनाए रखें। घी का दीपक आपको जलाना है इस समय पर। गाय का अगर घी मिल जाएगा तो बहुत ही शुभ रहेगा, क्योंकि विशेष तौर पर दीपावली पूजन में या माता लक्ष्मी के किसी भी पूजन में हम जो है गाय के घी का प्रयोग ही करते हैं। आपको सिर्फ ये रंगोली बनानी है, उसके अलावा आप जैसे पूजा करते हैं आपके दीपावली की, आप वैसे ही पूजा कीजिए। माता लक्ष्मी की पूजा कीजिए, कुबेर देवता की पूजा कीजिए, विष्णु जी की पूजा कीजिए, सरस्वती माँ काली की पूजा कीजिए। इसके अलावा आपको इस समय पर शिव पार्वती परिवार यानी कि गणेश जी की भी पूजा पूर्ण रूप से करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है विघ्नहर्ता गणेश जी की भी पूजा करेंगे तो सभी प्रकार के विघ्न भी आपको जो है कभी छू नहीं सकते हैं, यानी सभी विघ्नों से आपका जो है रक्षा होती है। दीपावली सुख समृद्धि और सामर्थ्य प्रदान करने वाली होती है, आयुष्मान सौभाग्य और बहुत ही ज़्यादा मंगलकारी होती है। आप इस समय पर लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना करके धनवर्षा करवा सकते हैं और कुबेर देवता की विशेष कृपा प्राप्त होना भी ज़रूरी होता है। कई लोग कहते हैं हम पूजा पाठ करते हैं परंतु हमें जो है उसका पूरा उचित फल नहीं प्राप्त होता है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे, आप कुबेर देवता की पूजा सदैव करें लक्ष्मी जी के साथ, तभी आपको जो है, क्योंकि ये धन के देवता माने गए हैं, कोषाध्यक्ष माने गए हैं, तो इन्हीं के आशीर्वाद से आपको जो है धन प्राप्त होता है। तो अगर कोई कार्य अटक गया है धन को लेकर, कर्जा बहुत हो गया है, तो माता लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ इस दीपावली पर आप जो है कुबेर लक्ष्मी रंगोली ज़रूर बनाएं ताकि आपके जीवन में आपको बहुत सा धन लाभ हो। ऐसा भी माना जाता है अगर महालक्ष्मी जी का पूजन महापर्व दीपावली पर किया जाए, साथ ही साथ कुबेर देवता को भी साथ में पूज लिया जाए और विघ्नहर्ता गणेश जी की भी पूजा कर ली जाए, तो आपको जो है बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। क्योंकि ये अवसर ही ऐसा होता है जब बहुत विशेष प्रकार के नक्षत्र होते हैं, साथ ही साथ जो बहुत ही ज़्यादा दुर्लभ संयोग बनते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ लक्ष्मी पूजन करना है, कुबेर देवता की पूजन करनी है। और हाँ, अगर आपके घर में कुबेर देवता की मूर्ति हो तो लक्ष्मी जी के साथ ही स्थापित करें, गणेश जी के साथ। साथ ही साथ आप ये जो रंगोली बनाएंगे तब उनका पूजन ज़रूर करें।
के अलावा क्योंकि हम रंगोली की बात कर रहे हैं तो वास्तु के हिसाब से भी आपको बताए चलते हैं कि क्या हमारे प्राचीन शास्त्रों में बताया गया है। वास्तु में हर दिशा के लिए अलग-अलग आकार और अलग-अलग रंगों की रंगोली बनाने का जो है प्रावधान बताया गया है। सही दिशा में सही रंगोली बनाकर ही आप अपने जीवन में सुख समृद्धि को आमंत्रित कर सकते हैं। अगर आप दीपावली पर रंगोली बनाते हैं तो वास्तुशास्त्र के नियम, क्योंकि कुबेर देवता की हम यहाँ रंगोली बना रहे हैं तो जानना बहुत ज़रूरी है। इस दिशा में लहरदार या लहरिया रंगों के आकार की जो रंगोली होती है हमें नहीं बनानी चाहिए। उत्तर दिशा में रंगोली बनाने के लिए आपको सदैव पीला, हरा, नीला या लाल रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ पर रंगोली बनाने के लिए हमें जो है कुछ रंगों से परहेज करना चाहिए जो कि हम लोग ज़्यादातर यूज़ वैसे भी नहीं करते हैं शायद। बैंगनी रंग हो गया, नारंगी रंग हो गया, या फिर बहुत ज़्यादा वॉयलेट कलर जो होता है उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और हमें जो है यहाँ पर कभी भी तिकोनाकार रंगोली जो है उसे बनाने से परहेज करना चाहिए। इसके अलावा क्या लाभ होते हैं कुबेर देवता की रंगोली उत्तर दिशा में बनाने की? तो उत्तर दिशा धन के देवता कुबेर का क्षेत्र माना गया है। यहाँ पर सही आकार और सही रंगों से रंगोली बनाकर अपने जीवन में नए अवसरों तथा धन को आकर्षित कर सकते हैं। उत्तर पूर्व में जो है आप आ, बहुत आ, अच्छे अगर रंगोली बना देते हैं तो जो आपकी सोच है उसमें स्पष्टता आती है, उन्नति के नए अवसर मिलते हैं तथा धन के नए मार्ग खुलते हैं। इसी प्रकार क्योंकि पूर्व दिशा भी हमारी जो है बहुत शुभ मानी जाती है, देवताओं की दिशा मानी जाती है, तो इस दिशा में अंडाकार रंगोली बनानी चाहिए। पूर्व दिशा में बना अंडाकार रंगोली का डिज़ाइन आपके जीवन में खुशहाली और व्यवसाय की तरक्की दिलाने में मददगार होता है तथा ये आपको जो है बहुत से अवसर प्रदान करता है। पूर्व दिशा में रंगोली बनाने के लिए आशावादी रंग जैसे लाल, नीला, महरून, हरा, गुलाबी, भूरा आदि रंगों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दिशा में रंगोली बनाने का जो होता है रंगों का चयन करते समय ख़ास तौर पर इस बात का ध्यान रखें कि उसमें गोल्डन रंग ना हो। यहाँ पर रंगोली बनाते समय गोल्डन कलर का इस्तेमाल करने से सामाजिक गतिविधियों में बाधा आ सकती है। पूर्व दिशा में गोलाकार रंगोली कभी नहीं बनानी चाहिए। लाभ क्या होता है? इस दिशा में अंडाकार रंगोली बनाने से आपको जो है आपके घर और ऑफिस से जो है बहुत सारा सम्मान प्राप्त होता है, मान सम्मान में बढ़ोतरी होती है, बेहतर व्यापारिक संबंध निर्माण होते हैं, परिवार से जो है प्यार और बहुत सारा जो है सम्मान प्राप्त होता है। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। माता लक्ष्मी तथा कुबेर देवता आप पर जो है धन धान्य की बरकत करें, साथ ही साथ आपके जीवन में बहुत सी समृद्धि आए। तो हम फिर मिलेंगे इसी आशा के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।